नमस्कार एंड हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं छोटे बच्चों में कब्ज के बारे में, constipation in small kids and children. दोस्तों, कब्ज की समस्या ये आम समस्या है छोटे बच्चों में, कभी ना कभी ये देखने मिलती है kids के अंदर। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में संपूर्ण टॉपिक पर विस्तृत चर्चा करेंगे। कब्ज छोटे बच्चों में क्यों होती है, व्हाट आर द रीजंस, इसके क्या-क्या लक्षण हैं, इसको हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं और आखिर में वीडियो के डिटेल ट्रीटमेंट, कौन सी कौन सी दवाइयाँ देनी चाहिए, किस तरह से हम छोटे बच्चों का कब्ज जल्दी से दूर कर सकते हैं, सारी जानकारी इस वीडियो में देंगे। कृपया अंत तक देखते रहिएगा। हाँ दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट जानकारी, छोटे बच्चे जब पोटी पास करते हैं, स्टूल्स पास करते हैं, तो कई बार वो फंसी हो जाते हैं, चिड़चिड़े हो जाते हैं, रोते हैं, क्राई करते हैं, मुंह लाल हो जाता है और स्वेटिंग भी हो जाती है कई बार। तो दोस्तों, ये नॉर्मल स्टूल्स पास करते समय कई बार बच्चे करते हैं, ये नॉर्मल है, ये उनका बिहेवियर होता है, ये कोई बीमारी का लक्षण नहीं होता, इस बात को ध्यान रखेंगे आप। छोटे बच्चे जब पानी कम पीते हैं, क्योंकि पानी कम पीने से स्टूल अपने आप, जो पोटी अपने आप अंदर हार्ड हो जाती है, एक ये भी प्रमुख कारण है छोटे बच्चों में पानी कम पीना, ड्रिंकिंग लेस वाटर। दूसरा है फाइबर खाने में कम होना, फूड्स के अंदर फाइबर कम होना। फाइबर कौन से कौन से खाने में फूड्स में होता है? वेजिटेबल्स, ग्रीन वेजिटेबल्स में, फ्रूट्स में, होल ग्रेन्स में। तो ये जब खाने में हम कम देंगे तो भी कब्जी होती है, कब्ज होती है, ये बात का ध्यान रखेंगे। और जो नेक्स्ट कारण है वो है फिजिकल एक्टिविटी कम होना, छोटे बच्चों में एक्सरसाइज कम होना, खेलना कूदना कम करना, ज़्यादा बैठा रहना, ज़्यादा टीवी देखना, तो ये भी एक कारण है। लेस फिजिकल एक्टिविटी, खाने में फाइबर कम खाना और कम पानी पीना। और जो दूसरा इंपॉर्टेंट बात है वो है कि कई बार बच्चों का जो लिविंग कंडीशन से चेंज हो जाता है, यानी घर से बाहर जब वो रहने लगे, कई बार घर से बाहर किसी वजह से जाना पड़ता है, कोई पिकनिक हो या कोई रिश्तेदार के घर जाना हो, तब भी उनके जो लिविंग कंडीशन चेंज हो जाते हैं, उस वजह से भी हो सकता है। और कई बार जो छोटे बच्चे हैं स्ट्रेस में आ जाते हैं, जैसे कि स्कूल में कोई एग्ज़ाम का समय है, कोई पढ़ाई का लोड है, तो उस वजह भी, उस वजह से भी, स्ट्रेस की वजह से भी छोटे बच्चों में कब्ज़ देखने मिलता है। तो दोस्तों, ये जो हमने आम कारण बताए, नॉर्मल रीजंस बताए, जो हमेशा अक्सर यही कारण देखने मिलते हैं, मगर कुछ बीमारियां भी ऐसी होती हैं, हालांकि इनके चांसेस कम होते हैं, पर यह भी जानना ज़रूरी है आपको। ये ऐसी ऐसी कौन सी बीमारियां, कौन सी डिजीजेज हैं जो बच्चे में कब्ज़ पैदा कर सकते हैं। सबसे जो पहला है वो है थायराइड फंक्शन कमज़ोर होना, जिसको हम हाइपोथायरॉयडिज्म बोलते हैं। तो थायराइड कम फंक्शन जब छोटे बच्चों में कमज़ोर होता है तब भी कब्ज़ देखने मिल जाता है। दूसरा है सीलिक डिजीज़, यानी कि आंतों की बीमारी, जो बड़ी आंत होती है छोटे बच्चों में, उसके अंदर कोई बीमारी हो तो उसके अंदर भी उस वजह से भी कब्ज़ हो सकता है। और जो तीसरी बीमारी है मांसपेशियों की बीमारी, जो आंत हमारे अंदर पेट में इंटेस्टाइन्स होते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, उनके अंदर जो मांसपेशियों के अंदर अगर वो कमज़ोर हो तो भी ये जो आंत पेशियों में मूवमेंट्स है वो सही नहीं हो सकती। तो ये तीन चार ऐसी बीमारियां हैं जिस जिन वजह से कब्ज़ हो सकता है। इन बातों का भी ध्यान रखेंगे। हम ट्रीटमेंट की तरफ आते हैं कि छोटे बच्चों में कब्ज़ का इलाज कैसे करेंगे। इसका एक कॉम्बिनेशन थेरेपी है, सिर्फ दवाई पर हमको डिपेंड नहीं होना है। सबसे पहले हमको डाइटरी चेंजेस करना है, उसके खाने पीने में चेंजेस करना है, डाइट। दूसरा है एक्सरसाइज, बच्चों को फिजिकल एक्टिविटी बढ़ानी है। तीसरा है टॉयलेट ट्रेनिंग, उसको पोटी कैसे बैठना है, कितने दिन कितनी बार दिन में जाना है, कितनी बार टॉयलेट में बैठना है, इसकी ट्रेनिंग। और आखिर में जाके ड्रग्स यानी दवाइयाँ, क्या-क्या दवाइयाँ हम दे सकते हैं। तो ये मोटी-मोटी चार बातें हैं जिनके द्वारा हम बच्चों का इलाज करते हैं। दोस्तों, जो डाइटरी चेंजेस हम छोटे इन्फेंट्स में कर सकते हैं, यानी कि जो तीन चार महीने के हैं, सात आठ महीने के हैं, बारह महीने से नीचे, उनके अंदर हम बताते हैं। एक तो हम जो बच्चों को फार्मूला फीड्स देते हैं, फार्मूला फीडिंग करते हैं, वो प्लेन होनी चाहिए, यानी सीरियल बेस्ड नहीं होनी चाहिए। वो उनके अंदर गेहूं यानी व्हीट और राइस चावल का कॉम्बिनेशन नहीं होना चाहिए, सीरियल्स के बिना होने चाहिए। वो भी Constipation में मदद करते हैं। फिर जो हम जूस बहुत अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं छोटे बच्चों में, वो पौष्टिक भी होता है, न्यूट्रिशियस भी होता है और Constipation भी मदद करता है, कब्ज़ तोड़ने में मदद करता है। जैसे कि प्योर एप्पल जूस, एप्पल का जूस, प्रून जूस यानी कि जो आलू बुखारा होते हैं इसका जूस, पियर जूस यानी जो नाशपाती फ्रूट होता है, और पपैया, ये कुछ ऐसे फ्रूट्स हैं जिनके जूसेस का इस्तेमाल करके हम छोटे बच्चों में कब्ज़ तोड़ सकते हैं। पीडियाट्रिशियंस ये भी रिकमेंड करते हैं तीन से चार महीने के जो बच्चे होते हैं उनके अंदर भी हम इन जूसेस का इस्तेमाल कर सकते हैं और थोड़ा पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि उनका जो स्टूल है, जो पोटी वो सख्त होती है, इसलिए पानी की भी आवश्यकता होती है। बारह महीने से जो ऊपर बच्चे होते हैं उनको दूध दिन में तीन बार ही देना चाहिए, चाहे ऊपर माँ का दूध हो, स्तनपान हो या बाहर का दूध हो, गाय का दूध हो, बकरी का दूध हो, भैंस का दूध हो, वो दिन में तीन ही बार देना चाहिए। ज़्यादा बार बारह महीने से ऊपर के बच्चों को नहीं देना चाहिए। हम जो भी खाते हैं, स्वयं एडल्ट्स जो खाते हैं, सब्जी, रोटी, वो सब हम छोटे बारह महीने से ऊपर के बच्चों को दे सकते हैं, क्योंकि उसमें फाइबर मिलता है उनको। और जो ब्रेड्स वगैरह इनका अवॉइड करना है हमको डाइट में, खासकर वाइट ब्रेड्स, क्योंकि उसके अंदर मैदा होता है। वाइट ब्रेड्स अवॉइड करें। अगर ब्रेड देना ही है तो होल ग्रेन ब्रेड्स दीजिए या जो ब्राउन ब्रेड होती है उसका इस्तेमाल कीजिए।
और बिस्किट्स का भी इस्तेमाल नहीं, एक दो तीन बिस्किट दे सकते हैं क्योंकि ज़्यादा बिस्किट्स में भी मैदा होता है। तो ये डाइटरी चेंजेस हमको करने हैं। बाकी पानी ज़्यादा पिलाना है, दिन में तीन चार बार बच्चों को, स्कूल गोइंग बच्चों को तो हम दिन में तीन चार बार कम से कम दो से तीन, दो लीटर पानी पिला सकते हैं जो चार पाँच साल तक के बच्चे हैं। तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करना है और डाइट में फाइबर्स देना है, जैसे कि वेजिटेबल्स देना है हमको खूब। ज़्यादा फोर्स नहीं करना, ज़्यादा फोर्स करेंगे तो फिर वो पसंद नहीं करेंगे। वेजिटेबल्स उनको एंकरेज करो देने खाने के लिए, फ्रूट्स दीजिए जो भी उनको पसंद आता है, और होल ग्रेन्स दीजिए कि उसके अंदर फाइबर होते हैं। तो इस तरह से हम हमारे डाइटरी चेंजेस करके छोटे बच्चों में कब्ज़ तोड़ने में मदद कर सकते हैं। दोस्तों, डाइटरी चेंजेस के बाद में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है एक्सरसाइज। अब जो दो एक साल के ऊपर के बच्चा हो तो चलना सीख जाता है, तो वो घूमता फिरता रहता है, क्रॉलिंग करता है। सात आठ महीने के बच्चे क्रॉलिंग करते हैं, बारह महीने के ऊपर के बच्चे चलना सीख जाते हैं, दो तीन तीन चार साल के बच्चे भागने लग जाते हैं, खेलते कूदते हैं, तो उनकी एक्सरसाइज हो जाती है। आप बोलेंगे छोटा बच्चा जो छः महीने से नीचे है उसकी एक्सरसाइज कैसे करेंगे, तो उनको भी हम एक्सरसाइज दे सकते हैं। उनको कमर के बल लेटा दीजिए, make them lie on their back, कमर के बल लेट गए बच्चे, उनके जो पैर हैं हम धीरे धीरे जैसे साइकिलिंग मूवमेंट करते हैं उस तरह से हिलाकर उनको भी एक्सरसाइज दे सकते हैं। बाद में उनके जो पेट है, पेट के ऊपर धीरे धीरे हाथ फिराकर स्टिमुलेट कर सकते हैं। हल्का सा कोई तेल, कोकोनट ऑयल है ना, मालिश करके पेट पर धीरे धीरे उनको स्टिमुलेट कर सकते हैं। इस तरह से हम छोटे बच्चों की जो इन्फेंट्स हैं उनको भी थोड़ा एक्सरसाइज कर सकते हैं, दिन में दो तीन बार उनको वार्म बाथ दे सकते हैं, गर्म पानी से नहलाते हैं तो भी पेट के अंदर उनको एक अच्छा मूवमेंट मिलता है, पेट की जो मांसपेशियाँ उनके अंदर। इस तरह से एक्सरसाइज बच्चों को, बड़े बच्चों को खेलना, भागना, वॉकिंग, एक्सरसाइज, साइकिलिंग, ये सब हमको एंकरेज करना चाहिए, क्योंकि आजकल बच्चे ज़्यादा टीवी, मोबाइल में देखने से सीडेंट्री हो जाते हैं, बैठे रहते हैं और बैठे रहने से कब्ज़ हो जाता है, Constipation हो जाता है और भी कई बीमारियाँ होता है। इन बातों का भी हम ध्यान रखेंगे। दोस्तों, डाइट और एक्सरसाइज के बाद में अब इंपॉर्टेंट है टॉयलेट ट्रेनिंग। उसकी टॉयलेट ट्रेनिंग अगर हम सही कर दें तो दोस्तों उसको कब्ज़ कभी नहीं होगा, इस बात का आप ध्यान रखें। टॉयलेट ट्रेनिंग यानी टॉयलेट के अंदर बच्चे कैसे बैठना चाहिए। कम से कम जब बच्चा टॉयलेट के अंदर जाता है तो माहौल खुशनुमा होना चाहिए। आप कोई भी, आप खुद उधर आप साथ में रहिए बच्चे के, उसको एंटरटेन कीजिए, चाहे टॉयलेट के अंदर कोई उसको म्यूज़िक दीजिए, उससे आप बात कीजिए, उसको गप्पा मारिए, उसको हंसाइए, ताकि वो बैठे उधर कम से कम दस बारह मिनट बैठे। तो और दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि टॉयलेट जब भी बच्चा अपना फूड्स लेता है, फीड लेता है, सुबह शाम खाना खाता है, तो खाने के पश्चात हमारे पेट के अंदर इंटरनल रिफ्लेक्स पैदा होती है। कभी भी हम खाना जब खाते हैं तो एक अंदर से इंटरनल रिफ्लेक्स यानी कि एक टॉयलेट जाने की इच्छा पैदा होती है, तो उस रिफ्लेक्स का भी हमको फ़ायदा उठाना चाहिए। तो छोटे बच्चे सुबह शाम जब खाना खाते हैं तो हम उनको कई बार अगर उनको कब्ज़ है तो उन्हें एंकरेज करना चाहिए, भाई बेटा एक बार टॉयलेट में पाँच मिनट बैठ के आ जाओ, हो सकता है उसका स्टूल पास हो जावे।
तीसरी बात, टॉयलेट कौन से पोजीशन में बैठनी है? स्क्वेटिंग पोजीशन में बैठना, जिसके अंदर जो पेट के मसल्स हैं वो रिलैक्स रहते हैं और वो जोर लगा सकते हैं ताकि पेट साफ हो सके, पोटी साफ हो सके। इसलिए अगर वो वेस्टर्न टॉयलेट पर बैठा है तो उसके पैरों के नीचे एक छोटा सा स्टूल दे दीजिए ताकि उसके जो पैर थोड़े से ऊपर आ जाएं और पेट है थोड़ा रिलैक्स हो जाए। तो स्क्वेटिंग पोजीशन में बैठना ज़रूरी है, इन बात का ध्यान रखेंगे। सुबह शाम खाने के बाद में थोड़ा सा एंकरेज करें कि पाँच दस मिनट जाके टॉयलेट में बैठे। और तीसरा, टॉयलेट के अंदर जब भी पोटी करने बच्चा जाए तो दस मिनट ज़रूर टाइम बिताए, माहौल खुशनुमा हो। तो इसलिए बच्चों, इसलिए दोस्तों टॉयलेट ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है। दोस्तों अब ट्रीटमेंट की तरफ आते हैं। कौन सी कौन सी ऐसी दवाइयाँ हैं जिनका हम उपयोग कर सकते हैं ताकि छोटे बच्चों में कब्ज़ को दूर कर सकें। दोस्तों याद रखना, जो भी आप दवाई इस्तेमाल करेंगे, पीने का सिरप देंगे, वो आपके डॉक्टर्स की सलाह पर ही आपको करना है। डॉक्टर्स की राय, एडवाइस और उनके गाइडेंस में ही करना है। हम आपको सिर्फ इन्फॉर्म कर रहे हैं कि कौन से कौन से उपाय हैं हमारे पास। जो सबसे पहला उपाय है, सेफ है, इजीली अवेलेबल है, वो है Glycerine suppositories. दोस्तों ये जो सपोजिटरीज हैं Glycerine की हैं और इनके ऊपर एक हमको पैकिंग दिख रही है, सिल्वर पैकिंग। ये जो Glycerine suppository है, हमको ये बच्चे के एनस के अंदर पुश करनी होती है, जहाँ से पोटी निकलती है वहाँ पर पुश करते हैं। दोस्तों इसका जो डोज है वो मानो कि छोटे बच्चों में हम छः महीने से बारह महीने से बारह महीने के बच्चों को दे सकते हैं। दिन में एक ही बार वन से डे यूज़ करना हो सकता है, हम लगातार दो से तीन दिन कर सकते हैं। इसका एक इंपॉर्टेंट बात यह है। दूसरा है कि लगाने के 15 से 30 मिनट में, यानी कि काफ़ी फास्ट एक्शन है इसका, 15 to 30 minutes, within 15 to 30 minutes बच्चा पोटी कर देता है। तो यह भी एक इसकी खासियत है, सेफ टू यूज़ है। नॉर्मली इसके साइड इफ़ेक्ट्स देखने नहीं मिलते हैं। लगाने से पहले बच्चों को लेफ्ट लेटरल पोजीशन देनी पड़ती है, यानी बच्चों को एक करवट सुला दो, उसका जो ऊपर का पैर है वो थोड़ा सा पेट की तरफ दबा लो और फिर इसको धीरे से उसका जो पोटी की जगह है, एनस बोलते हैं, उसके अंदर हमको इसको इंसर्ट करना होता है। ऐसे इंसर्ट करके उसको बच्चे जो बटक्स है उनको दबा के रखना होता है ताकि ये अपने पोजीशन में रह सके। तो उस बच्चे को उस समय 15 से 20 मिनट उसी पोजीशन में लेटा के रखें ताकि यह ये जो Glycerine suppository है वो जगह पर ही रहे, अपना काम ठीक से कर दे और 15 से 20 मिनट बाद में बच्चा पोटी कर देगा। लगाते समय जो आपके हैंड्स हैं वो साफ़ सुथरे होने चाहिए। आप ग्लव्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Glycerine का जो पैकिंग है ऊपर का वो निकाल कर उसको थोड़ा गर्म पानी में थोड़ा गीला कर सकते हैं और फिर धीरे से बच्चे की पोटी की जगह इसको पुश करेंगे और 15 से 20 मिनट बाद में बच्चा पोटी पास कर देगा। तो Glycerine suppository काफ़ी सेफ उपाय है, आप डॉक्टर्स की गाइडेंस के अंदर घर पर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट दवाई है छोटे बच्चों के कब्ज़ दूर करने के लिए वो है पीने का सिरप Duphalac. दोस्तों Duphalac के अंदर है लैक्टुलोस सॉल्यूशन। लैक्टुलोस एक प्रकार का शुगर होता है जो मिल्क में मिलता है, तो काफ़ी ये सेफ दवाई है क्योंकि एक प्रकार की शुगर है ये।
एक प्रकार प्रकार का शुगर फॉर्मूला है ये, जो मिल्क के अंदर, जो दूध के अंदर शुगर होता है उनसे बनता है। दोस्तों, Duphalac पिलाने का जो तरीका हम आपको बताते हैं, ये काफ़ी रिसर्च हो चुका है इस प्रोडक्ट पर, और छोटे बच्चे जो दो महीने के हैं, एक महीने के, उनके अंदर भी ये दवाई दोस्तों सेफ़ है और एडल्ट्स में भी सेफ़ है। बड़े, छोटे से बड़े हर आदमी को आप ये दवाई सेफली दे सकते हैं, पर डॉक्टर्स के एडवाइस पर। इसका जो डोज है वो है वन मिलीग्राम पर केजी पर डोज, यानी कि अगर आपका बच्चा पाँच किलो का है तो आप एक डोज में पाँच एम एल एक बार में पिला सकते हैं। अगर बच्चा दो किलो का है, दो किलो वेट का है तो दो एम एल पिला सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल कैलकुलेशन है इसका डोज का। पर के जी वन एम एल, यानी तीन किलो का है तो तीन एम एल पिला सकते हैं पर डोज। दिन में हम ये दवा दो बार दे सकते हैं, यानी कि सुबह भी दे सकते हैं, शाम को भी दे सकते हैं, तीन चार दिन लगातार दे सकते हैं, डॉक्टर्स के एडवाइस पर दे सकते हैं। और ये जो काम करता है कम से कम 20 से 24 घंटे, 24 घंटे के पश्चात हो सकता है, हो, होता है कि इसका असर देखने मिलता है। कई बार जल्दी भी देखने मिल जाता है, पर नॉर्मली 20 घंटे से 24 घंटे का टाइम लगता है। Duphalac यानी लैक्टुलोस, Duphalac तो ये ब्रांड नेम है, इसके अंदर जो दवाई है वो है लैक्टुलोस सोल्यूशन। तो लैक्टुलोस सोल्यूशन हम छोटे बच्चों को, बड़े बच्चों को, सबको दे सकते हैं। सेफ टू यूज़ है, दिन में दो बार दे सकते हैं और इसका डोसेज हमने बताया है, पर ये देना है आपको आपके डॉक्टर्स के एडवाइस पर। दोस्तों दोस्तों जो तीसरा इंपॉर्टेंट मेडिसिन हमने मेरे जो मेरे प्रैक्टिस में देखा है वो है दोस्तों ये आउटलेट ड्रॉप्स। इसका नाम है आउटलेट, यानी कि हम जो भी कब्ज हो जाता है उसको आउट करने के लिए। दोस्तों ये सीगल फार्मा कंपनी का है, सीगल फार्मा का है और इजीली मेडिकल स्टोर्स पे अवेलेबल है और डॉक्टर्स की एडवाइस पर आप दे सकते हैं। ये एक आयुर्वेदिक ड्रॉप्स है दोस्तों, इसके अंदर आयुर्वेदिक चीज़ें हैं, नेचुरल चीज़ें हैं, जैसे कि इसके अंदर खजूर है, डेट्स हैं। खजूर पेट के लिए भी फ़ायदेमंद होता है, डाइजेशन को, बच्चे के जो डाइजेशन कई बार कमज़ोर हो जाता है जिस वजह से कब्ज़ होती है, तो डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। ऐसी ऐसी चीज़ें इसके अंदर। खजूर खजूर है, हनी है, शहद है, अंजीर है। अंजीर जो अपना ड्राई फ्रूट होता है उसके, उससे बनता है, इसके अंदर जो दवाई है। और मुनक्का यानी कि जो ड्राइड ग्रेप्स होते हैं, तो खजूर, शहद, अंजीर, मुनक्का, ऐसी आयुर्वेदिक चीज़ों से ये ड्रॉप्स बना है, आउटलेट ड्रॉप्स। तो जिससे आप आपके बच्चों में डॉक्टर्स के एडवाइस पर ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एक एम एल सुबह शाम, या डॉक्टर्स जो आपको डोज एडवाइस करेंगे। इन बातों का ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इन शॉर्ट में ट्रीटमेंट में एक बार समराइज़ कर देता हूँ। अगर एक दो दिन की नॉर्मल कब्ज़ है तो आप Glycerine suppository आराम से लगा सकते हैं। थोड़ी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बार बार हो रहा है तो आप डॉक्टर्स की राय एडवाइस लीजिए। Duphalac syrup, लैक्टुलोज और सोल्यूशन बहुत अच्छा ऑप्शन है, सेफ है, ट्रस्टेड है, ट्राइड है।
फिर अगर आप कुछ आयुर्वेदिक ड्रॉप्स देना चाहते हैं कुछ, तो उस हिसाब से अब मैंने आपको आउटलेट ड्रॉप्स बताया, सीगल फार्मा का है, ईजीली अवेलेबल है, ये ये ऑप्शंस हैं और डॉक्टर्स आपको और भी एडवाइस कर सकते हैं आपके जो अपने बच्चा है उसकी कंडीशन के अनुसार कई सारे मेडिकेशंस पर। नॉर्मल ये मेडिकेशंस मैंने आपके जानकारी के लिए बताए हैं। दोस्तों, आज हमने डिटेल में छोटे बच्चों में कब्ज़ क्या होता है, उसके क्या लक्षण हैं, सारी बातें डिस्कस की हैं। हमने आपको खाने पीने के चीज़ बारे में बताया है, टॉयलेट ट्रेनिंग के बारे में बताया है, तो सारी जानकारी इस वीडियो में हमने आपको दी है। दोस्तों, आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन कीजिए ताकि हम आपको ऐसे वीडियोस और ला के दे सकें। आपके जो भी सजेशंस हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरा व्हाट्सअप नंबर दे रहा हूँ, ईमेल एड्रेस दे रहा हूँ। जो भी आपके सजेशंस हैं, क्वेश्चंस है, आप निष्फिक्र पूछिए, हम उनको आपकी मदद करने की, हमारी जो टीम ऑफ डॉक्टर्स है हमारे चैनल पे आपको पूरी मदद करने की कोशिश करेंगे। आप व्हाट्सएप पे और हमारे ईमेल एड्रेस पे या टेलीफोन नंबर भी देंगे, उस पर भी हम आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, स्टे हेल्दी, स्टे फिट। मैं डॉक्टर योगेंद्र अब आपसे मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।